खबर बदाईूं से है जहां आवारा पशूं से तंग आकर मोहले के लोगों ने जिमेदारों के खिलाब प्रदर्शन किया CM Helpline समेट अधिकारियों से शुकायत कर गुहार लगाई 100 से अधिक आवारा पशूं के आबादी के बीच रहता है जो बतादे की लोगों कारूप है कि आने जाने वाले लोगों पर पशू हमला कर देते हैं मयाक रोशित लोगों ने जिमेदारों पर सुनवाई ना करने कारूप लगाते हुए हंगामा काथा मामला बिलसी नगर के मोहला नंबर पांच दुर्गा कॉलनी का है मामला सरी है कि यहां पर गायों का बहुत बड़ा आतंक है और पूरे दिन गाय ही रहती है लगवक डेड़ सो डेड़ सो की संख्या में यहां गाय और बिजहार जहां पर रहते हैं मौजूद तो लोगों का निकलना और बच्चों के लिए सबसे यादा खत्रा रहता है और खेती जो जहां ओर पास हो रही है यहां तो होना ही थे वैसे यह एत भी आ इसमें भी खेती तोड़ी होती थी लेकिन इसमें भी बंद रहाकिया आप देख राहें पूरा बंजर पड़ा अधा Way यह पर फेसल कर देते हैं A Ami- Aim만 Abdi Kambaliaya क्होर जाते हैं और जो लूदा माशी खर्चा जो आता है तो यहां क्यों गुम रही है इनकाइंतियाम नहीं है सरकार गव queens और दे रहे इनके खर्च क्यों नहीं हो रही है कियो उन्त ओन नहीं हुआ है कि यहां क्यों गुम रही Jeremiah किरन देवी चौहान और यहां पर वारव पसुष ने परसान कहते हैं रपटा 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 आगे मारती हैं गाही हो पेट में सिंग बीकाद दो यह पंटतानी उस दिन नाली में गिरा लही वो उनको बच्चे उनको पेट फट जातों और परसान रपटा आती हैं बहुत नहीं आएं बच्चे कि अज़ें बहुत गाया हैं कोई पताई नहीं है कि इन गाय है बच्छण बढदे बढ़ बढ़ या नमबर 5 की दुरुए का लए निए परसानी चोटे चोटे बच्चे हम लोग भी निकलते हैं पूजा करने जाते मंदर जाते हैं काफी दिक्कत होत हुआ मारते हैे पष्रावारा पष्रू मारते हैं इसकुमार सक्सियाना तो पना दूर्ग कालोनी निवाशի यहां रहता हूं यहां अवारा पशू जो नननाा है फाहते है हुआ यहां से बच्चों का विद्याले जब जाते हैं तो उनका निकलना दूबर होता है, बड़े बुजुर्ग जो हैं, यहां से जब निकलते हैं तो उनका भी निकलना मुश्किल होता है, कई वार लिखित और मौखिक शिकायत की गई है, लेकिन कोई कारवारी नहीं हुई है, ज जिस कारण यहां पर लोगों का निकलना दूबर है बच्चों को विद्ध्याले बेजते समय डर रहता है कहीं कोई घटित ना हो जाए